Hello friends, welcome to GK Nice. Friends, आज का जो हमारा टॉपिक होगा पादप रोग से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बहुविकल्पी क्वेश्चनों पर आधारित होगा, जो बेहद ही महत्वपूर्ण है। रेलवे आरआरबी group d के लिए ज़्यादा ही महत्वपूर्ण है। तो, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो के नीचे एक रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उस पर क्लिक करना और उसके साइड में एक बेल आइकन आएगा, उसको ज़रूर क्लिक करना वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला है, पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक कौन है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन ए फफूंदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, पौध पौधों को रोग प्रतिरोधी बनाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जंगली किस्म से प्रजनन करा के। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन है, हरित बाली रोग किस फसल से संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये हरित बाली रोग जो संबंधित है वह बाजरे से है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार है, टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? तो टिक्का रोग जो संबंधित है वह मूंगफली से है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच है, धान का प्रसिद्ध रोग खैरा रोग किसके कारण होता है? तो धान में खैरा रोग जो होता है वह जस्ते की कमी के कारण होता है। ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः है, चाय में लाल रस्ट रोग किसके कारण होता है? तो चाय में लाल रस्ट रोग जो होता है वह हरी हरे शैवाल के कारण होता है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नींबू का कैंकर रोग किससे होता है? तो नींबू का जो कैंकर रोग होता है वह जीवाणु से होता है। ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, जीवाणु। क्वेश्चन नंबर आठ है, फसलों पर आक्रमण करके आक्रमण करने की कीट की प्राय कौन सी अवस्था अधिक हानि पहुंचाती है? इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कैटपिलर। ऑप्शन सी, कैटपिलर के कारण फसलों के आक्रमण से कीटों का अधिक हानि पहुंचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, मिलीबग किस फसल से संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मिलीबग जो संबंधित है वह सरसों से संबंधित है। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस है, इंपॉर्टेंट है, एसएससी 2015 में क्वेश्चन आया था, पौधों का आरद पतन रोग किसके कारण होता है? तो पौधों का जो आरद पतन रोग होता है वह पीथियम डिबेरियनम के कारण होता है। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, Pythium debaryanum. Next question number ग्यारह है, आरआरबी 2002 में क्वेश्चन आया था, अग्नि नीरजा रोग किससे संबंधित है? तो अग्नि नीरजा रोग जो संबंधित है वह सेब से संबंधित है। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, सेब।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह है, एसएससी 2015 में क्वेश्चन आया था, गन्ने का लाल सड़ांध रोग किसके कारण बनता है? या गन्ने का लाल सड़ांध किसके कारण बनता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा option A Colletotrichum placentatum. Option A इसका सही हो जाएगा, कालेट्रोट्राइकम और प्लेक्टम, ऑप्शन ए। तो दोस्तों अगर इस वीडियो में आप लोगों को एक भी क्वेश्चन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए।